और यह जो ट्रेन का टाइम था पारवास का 30 मिट में लेकिन दो गौंटा लेट हुँ चुका है भाई आभी हुँ मांजट्षा रेस्टेशन में करला का लास्ट टेस्टेशन है अभी तो भाई फेलाल में म्रांगालोरू सेंट्रा रेस्टेशन का बाहर निकल चुका हुँ अब इस किमेटर दूर वारे के बीच है यहां पर भासकोदा गामा लैंड किया था उसका नामें का पड़ आई सक उसनामें बीच में एकदम मेला जाई से लागा हुआ है तो फिलाल में हूँ काली गट में वहां से चेक आउट करके निकल चुका हुँ आभी में जा रहा हुए यहां से एस्टेशान और यह से जाएंगे मैंगलोर और मेरा चुक प्लान था यह से कोएंबठोर उठी जाने का लेकिन अब भी ओप्लान नहीं कर रहो यह यह से में जाओंगा वैंगलोर और मैंगलोर के लिए कर देखिए कर देखिए कर दो त्वाइब मैंने फाइनाली प्रेंट बगाड़ लिया और आगवी टाइम हो रहे दो बसकार 20 मीट पारा बसकार 20 मीट में था लेकिन दो घंटा करीब दो घंटा लेड हो गया जिए बहले जो ट्रेंट बगणा था वो नवशकार 15 में पर था लेकिन टिकेट मुझे नहीं नहीं मिला था और डिकेट है वो प्राटफॉर्म से लेना था तो प्राटफॉर्म में काफी लाइन था उसलिए ओं अलाइन गुप किया था और यह जो ट्रेंट का टाइम था फारा बास का 30 मीट में लेकिन दो घंटा लेड हो चुका है और आपनी काली कट से में निकल झाल झाल तो भाई अभी मैंने कुंबला स्टेशान क्रोस करका है हूँ कुंबला स्टेशान जो है नौत करला में दूपएद दो बसका 20 निट में ट्रेन छुटा था पलिकट से और अभी टाइम हो रहे पास बसकार 25 में तो लबबक तेन वंटा पंद्रा में हो चुका है ट्रेन जानी और वहाजना है और ह्खाव धर क्लाउड लिया अभी और एक एक ट्रेशन आयेगा पी ये उसका बद करनात का में अनल्ट करूंगा अभी जो श्क्रिक्शन आने वाला है मंशेशार है के डिलास्ट शोशन smiling Route उसका बात ट्रेर्वात गिज्अगा तयक् मैं आ रहा हूँ पलिकोट से मैंगल उट का अपी छोड़ा सा रीवर मुझे देखने को मिला और गिरिदेरी बहुत है और अपको जो नायल का पेर बहुत ज्यादा दिखने को मिले तो कपे अच्छा लग रहा है ट्रेन जारी का रहो बाहर का नजरा देख रहो तो कपे अच् कि अद्याद तो नगित मंजश्र एंच में पहुंजुया हूं और इधर आगे लिख कह हो है मंजश्र के रहा एस्ट्रान के नजरा और और यह वह मंजश्र एस्टेशन का नाजरा पारिया अभी हुह मंजश्र एस्टेशन में करला का यास्ट एस्टेशन एाभी so not kalam में और यह से अगला जो इस्टेशन पर रुकेगा हो है मैंगलो डाइरेक्ट कनाटका में तो अभी ट्रेन चल दिया मनजश्चार इस्टेशन से और जो अल्मस्ट खाली हो चुका है ज्यादा लोग नहीं पुरा अब हम चाहिए अजे और सो हाई काली है और यह पुरा जो मैने तक ने टिकित बुक किया था यह सेकंड सीटिंग सेयर का बुक किया था मैंने अनलाइन में बुक किया था 95 रुपीस का टिकेट और उसमें जो चार्ज लगता है वोगिंचार्ज बिलाके एक लगबा के एक सो साथ उप्या पड़ा था बस यह है और फटी देर में मैंगलोर तुछ वाइब दुछ वाइब बाइब लेट नहीं हो अपी और एक तु मिनिट पर बोच जाओंगा पुरा पोज चोहें एक हाली है जो लागा था बहुत लेट हो जाएंके लेकिन उत्ता लेट नहीं होँआ श्रिप 15 मिनिट लेट था यहाँ पर लेका हो है मैंगलोरू सेंट्राल और इधर इस ट्रेन पर मैंने आया और फिलाल में मैंगलोर स्टेशन में हूँ तो भाई मनें वोस्टेल बुक किया ब्लौकिंग डर्टम से बुक किया तीन सर रुपया पर नाइट तो कभी बैंग आ है तो देखते इस्टेश है क्या तो फिर वहीं तीन सर रुपया में रहना पड़ेगा ऐसे काली कोट में मुझे मिला तासस्ता में एक नंबर क्या जी बाहर बाहर दिसेट ओके और तो भाई फिलाल में में चल्ड़ू सेंट्राल एले स्टेशन कर बाहर निकल चुका हूँ और आगे मेरा देख सकते हाँ यहां पर लिखा हो है में अगलूरू सेंट्रल यदार अगे नजरा है तो तो यहसे मैं जाओंगा होस्टेल त लगबाक 25 मिनिट्स लाए गया से तो चलते हुदर तो भाई फाइनली में पहुच गए हूँ वस्टल में और फिलाल में होस्टल का अंदर हूँ तो मुझे स्टेशन से यह तक पॉसन में 30 मिनिट्स से भी ज्यादा लगा क्योंकि यह एक माउंटें एडिया है रोड में कभी उपर चारना पड़ते हैं कभी नीचे चलना पड़ते हैं तो इसके लिए थोड़ा ज्यादा टाइम लगते हैं फिलाल देख सकती है अपर इधर तीन बेड लगवा है एक टेबिल है इधर लॉकर है लेकिन लॉकर बहुत चोटा है मेरा काम में नहीं आ रहा है मेरा ब्यादा तो एप कैसिल कर देता लेकिन मिला नहीं तो फाइनली एई लेना पड़ा तो क्या कर सकते हैं तो एक ही दिन रुखेंगे काल यह से निकल जाएंगे सुबह देखते कोई अगर घुमने के लिए है तो आसपास में जाएंगे गुमने और यह से मैं जाओंगा यह स और रात का आठ बजे काल तो देखते का होता है तो बैस गैस इस वीडियो भी इतने ही है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दोना कैनल में ना है तो सबस्क्रेब कर लेना फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए स्टे हैपी stay safe, keep traveling and keep enjoying your life, bye